आज फिर से आप सभी के सामने हाजिर है अपना Healthyherb. और ये Healthyherb है क्या, आप सभी लोग पहचान ही रहे होंगे, क्योंकि इस Healthyherb के ऊपर मेरा तीसरा वीडियो, पहले के दोनों वीडियोज आपके लिए जानने बेहद ज़रूरी हैं, जिससे कि आप जान सकें कि इस Healthyherb यानी कि Haldi को हम लोग अपनी लाइफ में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। Kachchihaldi को जब आप एक बार इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो पाउडर वाली Haldi को भूल जाएंगे। और इसके फ़ायदे तो इतने कि कौन-कौन सी बीमारियों में आपके लिए लाभदायक है, इसके लिए आपका दोनों वीडियोज़ का देखना बहुत ज़रूरी है। आपकी भयंकर से भयंकर बीमारी यानी कि कैंसर तक को इस Haldi का अपना हेल्दी करक्यूमिन हिला के रख देगा। तो वीडियोज़ को देखना मत भूलिए, जिससे कि आप भी सारे के सारे फ़ायदे उठा सकें। नमस्कार, Jugaadu Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत इस Healthyherb के साथ में। अब ये देखिए, दोनों वीडियोज़ तो आप में से बहुत सारे लोगों ने देख ही लिए होंगे। अब एक समस्या मेरे अपनों की आई थी कि इस Haldi को कैसे हम लोग, आ, प्रिजर्व करके रखें, जिससे कि हम लोग सालों साल तक इस Haldi के फ़ायदे उठा सकें। तो देखिए, ये जो Haldi आप देख रहे हैं, ये लगभग तीन महीने पहले की ख़रीदी हुई है और धीरे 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 अपना इस्तेमाल कर रही हूँ। और जैसा कि मैंने पहले बताया था कि अक्टूबर के महीने से लेके आज तक मैंने अभी तक पाउडर वाली Haldi का इस्तेमाल नहीं किया है। जब ये ख़त्म हो जाएगी तो इमरजेंसी के लिए कुछ दिन के लिए इस्तेमाल करूँगी और तब तक के लिए अपना फिर से नई आनी शुरू हो जाएगी अपनी ये ताज़ी Haldi. तो अगर आप चाहें तो पूरे साल इस ताज़ी Haldi को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगर आपके मन में होगा कि ये ख़राब हो जाएगी तो देखिए, ये जब से मैं लाई थी तो कुछ मैंने इसी तरह के कंटेनर्स में भर के रख दिया और कुछ अपना पॉलीथीन में ही रखी रही थी। आपकी बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगी तब जब आपकी Haldi की गांठें आपकी होंगी सूखी, यानी कि इनमें बहुत ज़्यादा नमी नहीं होगी। अगर इन गांठों में नमी होगी फिर आपने इस तरह से कंटेनर में पैक करके रख दिया तो ये गांठें हो जाएंगी आपकी पिच-पिची। अदरक को तो आप सभी लोगों ने महीनों तक स्टोर करके रखा ही होगा। तो एक बात आपने नोटिस करी है, अदरक की गांठें जब पिचपिची होती हैं, उन अदरक की गांठों में पानी का ज़्यादा छिड़काव होता है और उसके बाद आपने इस तरह से अगर रख दिया तो वो पिचपिची हो जाएंगी, यानी कि ख़राब हो जाएंगी। पर जब उन गांठों में नमी नहीं होगी, पिचपिची नहीं होंगी, तो आप इस तरह से रख सकते हैं। आप, आपकी अदरक की गांठें या Haldi की गांठें दोनों को प्रिजर्व करना एक ही जैसा है, क्योंकि दोनों एक ही तरह का नेचर रखते हैं, अदरक हो या हो Haldi.
तो सबसे पहले तो आप अपने दिमाग से ये बात निकाल दीजिए कि इसको यानी कि Haldi को या फिर अदरक को प्रिजर्व करने के लिए फ्रिज की ज़रूरत है। बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है भाई, फ्रिज अपना खाली रखिए बाकी सारे सामान के लिए और इसको ऐसे ही रहने दीजिए, कहीं नहीं जाएगी आपकी ये Haldi या अदरक। अब चलिए चलते हैं थोड़ा सा पीछे अपनी नानियों दादियों के ज़माने में। उस ज़माने पे अगर आपने ध्यान दिया हो, मैंने तो ध्यान दिया और मैंने ये चीज़ देखी भी है नानियों दादियों के ज़माने में, होता क्या था कि जब अदरक या Haldi ऐसे बहुत सारी मात्रा में होती थी तो नीचे ज़मीन पे गड्ढा खोद के मिट्टी में अदरक या Haldi को दबा दिया जाता था। यहाँ पर एक पौधे का ये अपना खाली पाउच पड़ा है, यहाँ पर मिट्टी में मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि अगर आपके पास बड़ा सा गमला है और बहुत सारी Haldi या बहुत सारी अदरक है तो उस मिट्टी को थोड़ा सा खोदिए और ये गांठें मिट्टी में दबा दीजिए। हाँ, इस मिट्टी में आपको पानी देने की ज़रूरत नहीं है, बस मिट्टी में जो हल्की हल्की नमी होगी तो आपकी इन Haldi या अदरक की गांठों को रखेगा फ्रेश। जितनी आपको ज़रूरत है उतनी आप खोद खोद के निकालते जाइए और इस्तेमाल करते जाइए। या फिर एक और तरीका है कि जब आपने ये Haldi खोदी तो कुछ एक पौधों की खोदते जाइए, इस्तेमाल करते जाइए, पर वो भी तरीका ज़्यादा कारगर नहीं होगा क्योंकि गमले तो हमें चाहिए होंगे ना कुछ और बोने के लिए। तो कोई बात नहीं, एक गमले को आप चुन लीजिए, मिट्टी में दबा दीजिए, बड़ा सा गमला होगा तो पाँच छः सात किलो Haldi आपकी एक गमले में समा जाएगी। वरना तो बस पिच-पिची नहीं होगी, पानी का छिड़काव नहीं होगा। अगर होता भी है तो कुछ दिन के लिए इसको खुला रखें और जब इसकी नमी काफ़ी हद तक सूख जाए तो इस तरह से स्टोर करके रखें। मैं दिखाती रही हूँ, मेरी तीन महीने की Haldi उतनी ही फ्रेश है जितनी कि ताज़ी के समय थी। और अभी तो कुछ दिन में इसको बोने का समय भी आ गया है, तो आप भी इसी तरह से इस Haldi या अदरक को स्टोर करके रखिए, ताज़ी Haldi के फ़ायदे उठाइए और पुराने दोनों वीडियोस देखना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सभी अपनों को शेयर करिए, क्योंकि आपके साथ साथ आपके सभी अपनों का भी स्वस्थ रहना बेहद ज़रूरी। धन्यवाद।